अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, STAR GOATS FARM में आपका स्वागत है। आज फिर एक न्यू वीडियो के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ। रात का टाइम है, नौ, साढ़े नौ बज चुका है आई थिंक। मैं मेरे फार्म पे ही हूँ। दिन में मौका नहीं मिल पाता है क्योंकि काफ़ी टाइम ऐसा हो जाता है कि फीडिंग का टाइम पे रहना पड़ता है और भी कई टाइम है ध्यान देना पड़ता है बकरों को। दोपहर के टाइम पे बकरे गर्मी है, इसलिए हम लोग कोशिश करते हैं कि मैक्सिमम बकरे कम से कम पाँच से आठ बकरे डेली के हमारे आदमी नहलाते हैं। तो ये सब चक्कर और ये सर्कल की वजह से पूरा दिन हम लोग को वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिलता है। और अभी रात का टाइम है तो मैं अभी इस टाइम पे ही वीडियो बना रहा हूँ। और मोस्टली आपने देखा होगा कि मैं रात में ही वीडियो बना रहा हूँ। एक्चुअली लाइट है हमारे इधर, तो कुछ बेहतर उतारने की वीडियो में दिखाने की कोशिश होती है हमारी। आज हमारे फार्म के चार बकरे हैं, जिसमें एक कोटा है कारोली और तीन बकरे और है, आप देख सकते हैं, एक अजमेरा है, दो गुजरी है। तो ये फोर सेल की वीडियो है। चार बकरे हैं, अगर कोई भाई इंटरेस्टेड हो तो ये चार सौ के रेट से आपको आएंगे। एक्चुअली हम लोग साढ़े तीन सौ से रेगुलर बेच रहे थे, लेकिन जैसे जैसे ईद यानी Qurbani करीब आती है तो जो गांव में फार्मर होते हैं, व्यापारी होते हैं, वो अपने घर पे दांत वाले बकरे रोकना स्टार्ट कर देते हैं। और Qurbani के अनकरीब फिर वो लेके मंडियों में या फिर अलग-अलग जगहों पे या फिर जो व्यापारी उनके पास जाके लेके ला के बॉम्बे में बेचते हैं। यानी है कई लोग ऐसे हैं जो बकरे ख़रीदते हैं और ला के बॉम्बे में बेचते हैं, तो वैसे लोगों को वो लोग बेचते हैं। तो अभी से टाइम स्टार्ट हो गया जो दांत वाले बकरे हैं वो जमा करने का। तो अब वो साढ़े तीन सौ वाली स्कीम तो बड़ी मुश्किल हो गई आना, लेकिन कोशिश करेंगे, आप लोगों की दुआ रही और ऊपर वाले का साथ रहा, अगर मेरे मालिक का करम रहा तो इंशाल्लाह Qurbani के टाइम पे कुछ हम लोग कोशिश करेंगे। लेकिन अभी फिल वक्त तो कोई उम्मीद कम दिख रही है। लेकिन ये हमारे पूरे सेट बकरे हैं, ये चार बकरे हम लोग ने निकाले हैं हमारे पास से, तो जिसमें ये एक कोटा है और तीन बकरे, दो गुजरी और एक अजमेरा, ये चार बकरे हम लोग चार सौ के रेट से दे रहे हैं। इंशाल्लाह मैं आगे वीडियो के एंड में इनका वेट भी आपको बताऊंगा, वज़न करके भी, तो जिससे आपको जजमेंट हो जाएगा। जो भी वज़न हुआ पचपन किलो, साठ किलो, पैंसठ किलो, तो वो आपको फोर हंड्रेड हंड्रेड से इंटू करना है और आपको आपको बकरे की प्राइस मिल जाएगी। यानी आपको प्राइस पूछने की ज़रूरत इंशाल्लाह नहीं पड़ेगी। और बकरे लगभग चार से छः दांत पे ही है ये सारे बकरे।
इसमें कोई दो दांत का बकरा नहीं है कि नेक्स्ट ईयर पालने के लिए, ये इस साल Qurbani ke liye ही अच्छे बकरे हैं, सैड बकरे हैं। बॉम्बे क्लाइमेट में सारी वैक्सीन कंप्लीट हो गई इनको, हर वैक्सीन अल्हम्दुलिल्लाह। यानी अब Qurbani तक का इनको कोई वैक्सीन कराने की ज़रूरत नहीं है आपको। और एक अच्छी चीज़ ये है, मैं आपको ये भी बता दूं कि ये सारे बकरे हम लोग Qurbani तक हमारे फार्म पे अब पलाई पे रख भी सकते हैं। अगर आपके पास जगह नहीं है, आपको शौक़ बहुत ज़्यादा है और आप चाहते हैं, जैसे काफ़ी लोग ऐसा होता है कि दो महीना तीन महीना पहले Qurbani का बकरा परचेस कर लेते हैं, तो वैसे लोगों के लिए अच्छी चीज़ है, आप लोग ले सकते हैं और हमारे फार्म पे ही रख सकते हैं। तो जो अनकरीब है, काफ़ी लोग Mumbra के ऐसे लोग हैं जो जिन्होंने हमारे पास बकरे लिए हैं और रख भी दिए, लेकिन हम लोग ऐसे बकरे पलाई पे रख रहे हैं जो हमसे ही परचेस हो रहे हैं। कोई बाहर से ख़रीद के हमारे पास ला के देगा तो वो हम नहीं लेते, हम वैसी पलाई नहीं करते, हम हमारे सेट किए हुए बकरे ही पलाई पे रख रहे हैं। दूसरी चीज़, बकरों के बाल वाल भी पूरे कंप्लीट कर चुके हैं, नए बाल आना स्टार्ट हो गए। आपको शाइनिंग से खुद समझ में आएगा नए बाल आना। बकरों के बदन पे बाल नहीं होने की वजह से जो फिटिंग आपको खुद समझ में आएगी, ये ओरिजिनल जो इनकी साइज़ है ये पूरी वही है। नहीं तो अक्सर ऐसा होता है अंडू बकरों में बड़े बड़े बाल होते हैं तो उससे बकरा हल्का होता है, लेकिन बाल से बहुत हैवी दिखता है आपको। तो ये अभी पूरी तरह से परफेक्ट बकरा है। इंशाल्लाह Qurbani तक का इनको अच्छे बाल आ जाएंगे। तो बाल कटाने के ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया हूँ, आप लोगों ने देखे, काफ़ी पसंद भी करे। गर्मी के स्टार्ट में हम लोग बाल आ, सारे बकरों के निकाल देते हैं। तो बकरे माशाल्लाह सभी हेल्दी है, साफ़ सुथरे हैं और ख़ूबसूरत भी है, लोगों की पसंद के मुताबिक है। आप लोग अभी से परचेस कर सकते हैं। और भी हमारे पास बकरे हैं, तो इंशाल्लाह ये चार सौ रुपये के रेट से ये चार बकरे हम लोग ने अभी फिल वक्त सिर्फ यही चार बकरों को रखे हैं। बाकी बकरे हमारे पास अलग है, स्कीम उस उन पे नहीं है। और ऐसा नहीं है कि ये बकरों में कोई प्रॉब्लम है तो हमने ये सस्ते में निकाला है बेचने। आप आके पर्सनली देख सकते हैं बकरे। कारोली कोटा भी मैंने डाला हूँ, क्योंकि कारोली हम लोग थोड़ा सी टाइट ही बेच रहे हैं, क्योंकि ब्रीडर लोग काफ़ी लोग जो ब्रीड के लिए बकरियों के लिए लेते हैं। फिर भी मैंने ये एक बकरा, क्योंकि अगर तीनों ही राजस्थानी डालूंगा और कोटा नहीं डालूंगा तो लोगों को ऐसा होता है कि Asif भाई सिर्फ राजस्थानी बेच रहे, कोटा नहीं बेच पा रहे। तो कोटा भी अल्हम्दुलिल्लाह चार सौ रुपये के रेट से है। ये बकरा भी बहुत अच्छा है, बहुत कम वेट से माशाल्लाह इसने बहुत अच्छा वेट किया। I think ये सिक्सटी प्लस है वेट पे। आ, आप मैं एक्चुअली वज़न करके बताऊंगा तो एक्यूरेट आपको समझ में आ जाएगा। ज़बानी बोलने पे वो अलग होता है कि साठ से पैंसठ किलो होगा, पचपन से पचास किलो होगा। कांटा है, कांटे पे खड़े करना पड़ता है, आपको एक्यूरेट वेट मिल जाएगा। आप जब आएंगे आपको वज़न करके बता दिया जाएगा। ये सारा वज़न मैं एक चीज़ और आपको बता दूँ, ये आफ्टर फीड है, ये खाने के बाद का वज़न है, खाने से पहले का वज़न नहीं है। क्योंकि काफ़ी लोग सुबह के टाइम आते हैं तो बकरे रात का खाया हुआ सुबह के टाइम उनको हम लोग दाना नहीं देते, हम लोग दिन में एक ही टाइम दाना देते हैं।
तो वो वेट और इस वेट में दो से ढाई किलो का फ़र्क आता है। तो ये खाने के बाद का वज़न है, आप देख सकते हैं सिक्सटी वन के जी, इकसठ किलो आठ सौ ग्राम। जो बकरा मैंने आपको बोला था सिक्सटी प्लस है, ये वो बकरा है। और और बकरे देखते हैं अभी, ये गुजरी भी माशाल्लाह काफ़ी अच्छा है और काफ़ी हेल्दी है ये बकरा भी। तो I think ये बकरे का वेट है sixty three sixty three K G तिरसठ किलो तिरसठ किलो इंटू फोर हंड्रेड आपको इसका एक्यूरेट प्राइस आपको मालूम पड़ जाएगा। कोटा का वेट हमको देखना है। कोटा का I think sixty five plus होना चाहिए, sixty six sixty six accurate sixty six K G. तो ये चार बकरे हैं, अगर आप लोग ले के हमारे पास भी रख सकते हैं, आप ले के अपने जगह पे भी ले जा सकते हैं या कहीं और भी पलाई पे दे सकते हैं, तो कोई एतराज़ नहीं है। बकरे फोर सेल है, अगर किसी को इंटरेस्ट हो लेने में तो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर आ, मैंने इस डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूँ। मेरे अलावा मेरे बेटे का नंबर और मेरे छोटे भाई का नंबर रहता है डिस्क्रिप्शन में, तो आपको आसानी होगी बकरे परचेज़ करने में और डिटेल आपको इंशाल्लाह वो सारी उनके मिल जाएगी। तो वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।